जय हिंद मित्रों। मित्रों, बनाना फील्ड में आपको दिखा रहे हैं बनाना फील्ड उत्तर प्रदेश kela kheti। उत्तर प्रदेश डिस्ट्रिक्ट सुल्तानपुर, एक छोटा सा गांव सिकरा में अपने खेत में हम आपको यहाँ का आज रिव्यू दिखा रहे हैं। आपको ले चलते हैं खेत के अंदर साइड में। आप देख सकते हैं 1800 पौधों का प्लांटेशन किया गया है। और जब kela kheti की बात आती है तो उत्तर प्रदेश में इस तरह का पौधे प्लांट देखने को नहीं मिलते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि 2011 से हम केला की खेती की फार्मिंग कर रहे हैं। लगभग दो साल तीन साल सीखने में चला गया था। कुछ लोग बोल रहे थे इस खेत को छोड़ दो, धान गेहूं करो, गन्ना करो, तो हम लोगों ने इस खेत मतलब केला की खेती करना नहीं छोड़ा। इसमें जानकारियाँ प्राप्त करते गए करते गए और धीरे धीरे जानकारी में उत्तर प्रदेश का क्लाइमेट और यहाँ का मतलब कि इतना कौन सा कंपोज खाद हर चीज़ जान गए। और यहाँ पर मतलब कि केला अच्छे दाम में अच्छे दाम भी मिलने लगा और उत्पादन भी हमारा अच्छा खासा होता है। जैसे मतलब क्वालिटी मटेरियल जो होता है घवद निकलती है वो भी क्वालिटी में रहता है। कुछ किसान भाइयों की क्वेरी रहती है कि हम केला लगाएं सक्सेस होंगे कि नहीं होंगे। हम उनको बता दें कि हम लोग 2011 से कर रहे थे तो लगभग दो साल तीन साल तीन चार साल हम लोगों को कोई प्रॉफिट नहीं मिल रहा था। यहाँ तक लागत तो कुछ हद तक निकल जाता था लेकिन प्रॉफिट नहीं मिलता था। तो हम आपको बता दें यदि आप करना चाहते हैं कि केले खेती, यदि आपके पास खेत अवेलेबल है तो बिना सोचे समझे इस बार सबसे पहले मैं आपको बता दूं प्लांटेशन की डेट जो होती है उत्तर प्रदेश में ये जुलाई मंथ में सबसे बढ़िया रहता है। इस, इस बार बारिश की वजह से छः अगस्त को पौधे की प्लांटेशन यहाँ पर किया गया था, छः अगस्त को, नहीं तो पंद्रह से बीस। यदि आपके पास खेत अवेलेबल है, हम अपने पिताजी के साथ मिलकर केले की खेती कर रहे हैं। हम जल्द ही वीडियो लाएंगे, सामूहिक वीडियो इस पर चर्चा लाएंगे। यदि आप चैनल पर आ गए हो तो चैनल मतलब इस चैनल पर आए हो, व्यूज किए हो तो चैनल पर बेल आइकन को प्रेस कर लो और सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यदि आप केला खेती करना चाहते हैं अपने समय में आप भी कुछ अलग करना चाहते हैं, हटकर करना चाहते हैं, रुपए से मतलब मेहनत से पैसा कमाना चाहते हैं टेक्निकल दिमाग से, तो आने वाले समय में केला की खेती मतलब कि अभी इसका स्कोप कुछ अलग ही रहेगा उत्तर प्रदेश वाले जो कर रहे हैं। कुछ किसान हमारे यहाँ मतलब उत्तर प्रदेश में लगभग दस दस हज़ार किसान मध्य प्रदेश से गाइडलाइन लेते हैं, तो वहाँ उनका क्या होता है नतीजा अंत में क्या होता है, गाइडलाइन की वजह से अगर वो एक हज़ार पौधे लगाए हैं तो लगभग वो सात सौ पाँच सौ पौधे का ही बंच काट पाते हैं, गाइडलाइन फेल हो जाती है। यहाँ क्लाइमेट हम बार बार हर वीडियो में बताते हैं कि क्लाइमेट ही यहाँ का उत्तर प्रदेश का आपको जानना पड़ेगा, किस खेत में लगाना है हमको पौधा, उस खेत को चूज करना पड़ेगा। सबसे पहली बात, यदि आपके पास खेत ऊँची आस, जहाँ पर ऊँचा खेत है, मिट्टी कैसी भी हो, पहले मिट्टी पर नहीं जाएँगे। जंगली सूकर यहाँ पर काट दिए थे दो चार पौधे, तो यहाँ पर पेड़ी खेत से लाकर पौधे लगाया गया था। यदि आपके पास ऊंचा खेत हो, ऊँचा खेत हो, तो आप ऊँचे खेत में बिना कोई शक के पौधे लगा सकते हैं, प्लांटेशन कर सकते हैं। और यदि आपका खेत खाल है, मतलब ढा उसमें पानी रुकता है, तो आपको थोड़ा बेड सिस्टम अपनाना पड़ेगा, बेड सिस्टम। लेकिन अगर आपके खेत खाल है तो वहाँ पर हो सकता पौधे मत लगाए जाए, क्योंकि बारिश में अगर बारिश हो जाएगी लगातार पंद्रह बीस दिन बारिश हो जाएगा तो दिक्कत हो सकता है। यहाँ पर आपको दिखा दें, साइड में पानी निकलने के लिए खेत के बाहर रहता है, हम इसे निकल जाता है इसे खेत का पानी सारा। हम आपको बताते हैं, ये साढ़े सात बाई साढ़े चार पर लगा है ना, पौधे पौधे से पौधा साढ़े चार पे लगा है, नाली से नाली साढ़े सात पर लगा है। इसके लगा प्लांटेशन किया गया है। जिग जैग आप कर सकते हैं, जिग जैग जैसे जिग जैग किया जाता है, लेकिन अमूमन क्या है, अगर यदि आप एक दूरी को डिस्टेंस मेंटेन में ले लिए कि साढ़े सात कर दिए एक, तो आपको कोई हैरानी की बात नहीं है, आप उस पर ले सकते हैं। यदि आप हाँ एक पौधे दो पौधे मतलब पेड़ी रखना चाहते हैं तो पेड़ी भी रख सकते हैं, तो उसके लिए आप जिग जैग भी कर सकते हैं। जैसे साइड में हमारे खेत के बगल ही फर्स्ट कट गया था, सेकंड जो पौधे थे यहाँ पर, ये अभी कुछ बंच इसमें हार्वेस्टिंग नहीं थी, हम वीडियो अपलोड नहीं कर पाए थे यूट्यूब पर। अब क्या है कि यूट्यूब पर वीडियो अपलोड, इसका वीडियो बनाए थे तो उसको भी अपलोड करेंगे यूट्यूब पर। कुछ खेत का लुक इस तरह दिख रहा है। कुछ लोग कहते हैं कि केला खेत में मेहनत ज़्यादा है, तो हाँ आपको एक बात बता दें, शुरू शुरुआत कोई सी चीज़ हो कड़वी होती है। शुरुआत में आपको क्या है, मेहनत तो फेस ही करना पड़ेगा लगभग एक साल। यदि आप तो गाइड मतलब हम जो फेस किए हैं उसको आपको शेयर करेंगे और उसको गल, उस गलती को नहीं होने देंगे। और क्लाइमेट की वजह से मतलब जो भी छिड़काव कैसा क्या है सब कुछ डाला जाएगा। यहाँ पर क्या है, थोड़ा उत्तर प्रदेश में किसान घबरा जाता है, मतलब खाद कहाँ डालनी है, कौन सी दवा डालनी है, यहीं पर किसान गलती करता है। यूरिया डालनी है, पोटाश डालनी है, डीएपी डालनी है, क्या डालनी है, किसान को पहली बार में कुछ पता नहीं रहता है। तो हम आपको बता दें, हम 2011 से किए हैं, तो हम जो चीज़ अवॉइड किए हैं, जो चीज़ डाल कर देखे हैं, कैसे किए हैं, उस हर चीज़ अब वीडियो के माध्यम से यदि आप इस समय केला लगाए हैं या लगाना चाहते हैं, यदि आप लगाए हैं तो आपका पौधा कुछ इस तरह ग्रो किया ही होगा। अगर किया है तो आप इस चैनल के माध्यम से जुड़ जाएं, आपको हर जानकारी, आप सोचेंगे खर कैसे ख़त्म करेंगे, इस खेत में खर है, इसका भी वीडियो बनाएंगे कि इस खेत को खर कैसे ख़त्म कर रहे हैं, कौन सा हार्वेस्टिंग या कौन सा इसको मतलब खरपतवार नाशक कौन सा डालेंगे, कौन सा ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है, कौन सा कम करता है, सारी वीडियो में आपको बताएंगे। कौन सी दवा पड़ेगी, ठंड से बचने के लिए इन पौधों को क्या दिया जाएगा, सारी एक वीडियो में आपको बताया जाएगा। हर वीडियो आपको मिलती रहेगी, हफ्ते में आप एक वीडियो मिलता रहेगा। और आप देख सकते हैं इधर पेड़ी खेत है, इस पेड़ी खेत का भी रिव्यू देंगे। इसमें गन्ना घास साइड में लगा गया, लगाया गया, गन्ना घास लगाया गया था। थोड़ा यहाँ पर क्या है, गन्ना घास के भी आपको बताएंगे। मध्य प्रदेश महाराष्ट्र वाले आपको कहते हैं गन्ना घास लगाओ, गन्ना घास लगाओ, गन्ना घास लगाओ। तो इसका भी मतलब एक वीडियो बनाएंगे, गन्ना घास क्या करता है हमारे यहाँ, क्योंकि हम गन्ना घास लगा कर भी देख लिए इस खेत में, पेड़ी खेत है बगल में, आपको दिखाएंगे पौधे में क्या करना है इन पर। अब मतलब ठंड से बचने के लिए, ठंड के बाद क्या रोज देना है इनको, क्या करना है, कितने कम से कम लागत में उत्पादन को अधिक बढ़ाना है हमें। किसान अपना उत्पादन तभी बढ़ा सकता है जब उसके पास मतलब संसाधन हो सीखने के लिए, क्लाइमेट हो, अपने जिस स्थान पर रहता, मतलब उत्तर प्रदेश निवासी है तो उत्तर गाइडलाइन यहीं सही का हो। और हम आपको बता दें कि हमारे यहाँ घर पर बड़े बड़े एग्रोनॉमिस्ट, मतलब एग्रोनॉमिस्ट की बात क्या, मतलब बड़े बड़े कंपनी वाले आते हैं, कहते हैं कि कुछ हमारे मतलब प्रचार कर दो, ऐसा कर दो, ऐसा कर दो। तो किसान का हमेशा शोषण किया जाता है। अगर किसान कुछ मेहनत के बल पर काम कर रहा है तो उसमें मतलब बड़ी बड़ी कंपनियाँ आती हैं झांसा देने के लिए, हमारा और इस साइड लगाओ, मतलब ये कहो कि हमारा फसल, हमारा खाद कंपोस्ट यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर कोई ऐसा जैविक मतलब कोई कंपोस्ट ऐसा यूज ही नहीं किया जाता है कि किसी कंपनी से लेना पड़े। हाँ, जैसे कि यहाँ पर कीटनाशक है, कंपनी से लेना पड़ता है यहाँ पर। तो और जो आप खेत की मिट्टी देख सकते हैं, कोई चीज़ नहीं, यहाँ पर क्रेकिंग है, आप देख सकते हैं क्रेकिंग है। क्रेकिंग कैसे आएगा हर वीडियो में मतलब आपको दिखाएंगे। क्रेकिंग जो बता रहे हैं, क्रेकिंग आने का जो मेन रीजन है उसको हम आपको दिखा रहे हैं, क्रेकिंग क्यों आता है इस खेत में। यदि आप केला लगाए हैं, यदि आपका मतलब खेत, खेत खाल भी है, खेत में ढलान है, तो आप एक साइड में, खेत के एक साइड, खेत के एक साइड में ऐसे जेसीबी लगवाकर इस तरह से नाला करा सकते हैं, नाला टाइप से करा सकते हैं। जैसे मैं अपने साइड में खेत में बनवा दिया हूँ। इस खेत में जो भी पानी डाला हुआ ज़्यादा एक्स्ट्रा होता है, इस नाले में उतार दिया जाता है। जेसीबी से आप एक साइड में नाला बनवा सकते हैं। ये गाइडलाइन अगर मध्य प्रदेश वाले देते हैं तो सही देते हैं, मतलब मध्य प्रदेश वाले कहते हैं एक नाला बनवा ली, तो एक लाइन मध्य प्रदेश से गाइडलाइन लिया था तो देखा था, तो यहाँ पर एक नाला साइड में खेत में बनो, खेत बनवा दिया था, इसीलिए खेत में क्रेकिंग आता है। क्रेकिंग देखिए आप, क्रेकिंग मतलब जैसे पानी जल भराव होता ही नहीं है, यहाँ पर क्रेकिंग कितना अच्छा है। खेत में जितना क्रेकिंग रहेगी, ऑक्सीजन अंदर जाएगी, वेपराइट होगा, पौधे को शॉर्ट मिलेगा, मतलब लगेगा शॉर्ट, पौधे सीधा ऊपर निकलेगा। कोई बंच में आप पौधे में देख सकते हैं ना कोई सिगरेट होगा ना कोई पनामा बिल्ट। हाँ, पनामा बिल्ट एक ऐसा रोग है जब लग जाता है वहाँ पर kela kheti बंद कर दिया जाता है, तो उसको भी आपको एक वीडियो में बताएंगे। अभी तो मैं दो हज़ार अठारह में चैनल बनाया था, तो अब वीडियो मतलब काम की वजह से नहीं डाल पा रहा। तो हम सोच रहे हैं अगर हमारे भाई लोग जो देख रहे हैं, किसान भाई लोग मित्रों, अगर सपोर्ट करेंगे तो हम उनके लिए नए नए तरीके से मतलब हो सकता है आलू के लिए, धान की फसल, हर चीज़ फसल मतलब जो खुद करता हूँ, ये नहीं किसी के कराने पर, किसी कंपनी के कहने पर हम आपको दिखाएंगे। खुद जो करते हैं मेहनत की वजह से मतलब करते हैं।
अपने पिताजी के साथ मिलकर खेती करते हैं तो उसको सब कुछ दिखाएंगे। कैसे है, किसी कंपनी में जाने से अच्छा है आपके पास अगर दो चार बीघे खेत हैं, छः बीघे, तो आप उसी में सालाना सात से आठ लाख इनकम निकाल सकते हैं बचत। तो मैं जो अर्न करता हूँ हर साल रुपए, तो अपने मतलब थोड़ा सा मेहनत के बल पे करता हूँ। आपको जुड़ने का मतलब आपको है बस कुछ मेहनत इन लोगों का भी है इस खेत में, निराई गुड़ाई। और होता क्या है कि यदि आप कोई काम कर रहे हैं तो उससे रोज़गार आपको तो मिलेगा ही मिलेगा, प्रॉफिट जो होगा उससे कुछ लोगों को रोज़गार भी मिल जाएगा। जैसे आपके पास अगर आप सात आठ बीघे खेत लगा लिए हैं तो आपके पास समझो कि छोटी सी कंपनी बन गई, छोटी सी कंपनी बन गई, आप लगभग दो चार लोगों को रोज़गार दे दिए। ज़िंदगी मिली है अपने लिए कमाने से अच्छा है कोई ऐसा चीज़ करो कि दो चार लोग, दो चार घर, उसी से दो चार सौ तीन सौ दिहाड़ी मतलब निकाल कर उनका भी खर्चा चले। तो कुछ इस तरह काम करिए। तो हमें लगता है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आपको ले चलते हैं नाले के पास और नाले में आपको दिखाते हैं जहाँ से पानी नाले में इंटर करता है, खेत का सारा पानी। कंप्यूटर से, कंप्यूटर का जीरो लेवलर किया गया था खेत को, और उसके बाद ताकि नाले के साइड से पानी सब निकल जाता है। इधर से आता है, साइड से आता है सब पानी, और साइड से होते हुए इसी नाले से साइड से इस निकल कर नाले में चला जाता है। आप भी ऐसे अपने खेत के साइड में छोटा सा नाला करा सकते हैं साइड में, तो आपके पौधे में कोई दिक्कत नहीं होगी। पानी लगने की दिक्कत ख़त्म। जब पानी लगने, वाटर मैनेजमेंट सबसे अच्छा तरीका वाटर मैनेजमेंट। तो जब हम खेती शुरू किए थे तो, तो उतना मोबाइल वोबाइल हमारे पास था नहीं। 2015 में हमने खेती जब ड्रिप पे किया, ड्रिप पे खेती करने के बाद हमारे पास क्या प्रॉब्लम फेस करने को आई, मैंने दो ड्रिप लगाया तो थोड़ा वाटर मैनेजमेंट यहाँ पर गड़बड़ था, तो ड्रिप में हम फेल हुए। ड्रिप को छोड़े, फ्लड पर आए, नाला कराए, खेत के साइड में नाला कराए, और नाला कराने के बाद आज हम हर बार, हम लगभग इस समय पंद्रह बीघे kela kheti हम खुद करा रहे हैं, सिर्फ मैनेज कर रहे हैं। और आपको दिखाएंगे पंद्रह बीघे में कितना टर्नओवर होता है, किस तरह का माल निकलता है, क्वालिटी वादा, शाइनिंग और कैसे पौधे को कंट्रोल किया जाता है। खेत के सामने एक छोटा सा माता जी का मंदिर है, आप देख सकते हैं। माता जी के सानिध्य में सब काम होता है, खेत में होता है, सामने होता है। और आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो और आप लोग जानकारी जानना चाहते हैं इस फील्ड का भी, हमारे मतलब कुछ गाइडलाइन पर हमारे ही गांव में अमूमन लोग खेती कर रहे हैं, तो फॉलो कर रहे हैं हमारी गाइडलाइन को, ग्राफ को जैसे गड्ढा का या उसे कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो बदलते परिवेश के लिए हिस्सा बन रहे हैं। हमारे भारत देश के लिए एक छोटा सा कदम उठा रहे हैं। सबसे पहले वे अपने ज़िले के लिए जिस ग्राम सभा में है उस ग्राम सभा में आ, हर बार सम्मानित किया जाता है। तो कहीं ना कहीं खेती के माध्यम से आप कहीं ना कहीं आगे भी बढ़ सकते हैं, किसी भी क्षेत्र में हो। तो हम आपसे यही कहेंगे, इस बार नहीं चूक गए हैं। इस बार यदि आप इसे जुड़ते हैं तो उत्तर प्रदेश में जो फिफ्थ जनरेशन का पौधा बनता है उस पौधे को आपको दिलाएंगे। पौधा जहाँ से हम लाए हैं वहीं से पौधा आपको दिलाएंगे। लिंक डालेंगे इसी में और लिंक के माध्यम से हर जगह पौधे को ट्रांसफ़र करेंगे पूरे उत्तर प्रदेश। इस बार हम केवल उत्तर प्रदेश में पौधे ट्रांसफ़र कर पाएंगे। और अगर यदि आप लोगों का सपोर्ट मिला, 2018 का चैनल है, इस बार अगर आप लोगों को सपोर्ट मिला तो हम मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी हर चीज़ अटैच करके आप लोगों के पास पौधे भी पहुंचवा देंगे। अभी हमारे पास लगभग दिसंबर नवंबर चल रहा है। नवंबर चलने के बाद अभी आपको समय बहुत है। खेत कैसे तैयार करना है उसको भी वीडियो अपलोड करेंगे और सारी जानकारी आपको देंगे। होता क्या है, जैसे ये पौधा है, इस पौधे को एक देखो बंच निकल निकल रहा है, पूती इसको कहते हैं उत्तर प्रदेश में, तो इस काट इस काट दिया जाता है। साल में लगभग बारह बार एक पूती काट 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 दिया काटा जाता है। साल में बारह बार कटिंग होता है इसका। एक बार एक खर्चा ये है कि आपको काटना पड़ेगा हर पौधे पूती निकलता है, पंद्रह बारह पूती हर सीजन में निकल जाता है, तो उसी काटना पड़ता है। और आप देख सकते हैं पौधे के बीच में कितना अच्छा गैप है। इधर चार इंची महाराष्ट्र वाले बोलते हैं चार इंची, यहाँ छः इंची, छः इंची हर पौधे के बीच में गैप अच्छे तरह से देख सकते हैं, हर पौधे में गैप। तो यही गैप वहाँ पर बोलते हैं मक्का लगाओ, ये लगाओ। तो क्लाइमेट यहाँ पर क्या है, क्लाइमेट में ठंड पड़ेगी तो पूरा कड़क ठंड पड़ जाएगी, गर्मी ज़्यादा आएगी तो पूरी गर्मी ही रहेगी। तो यही यहाँ पर दिक्कत है। कश्मीर में केसर उत्पादन किया जाता है तो वहाँ का क्लाइमेट की वजह से। तो उत्तर प्रदेश में यदि आप इस तरह के इस तरह के केले की खेती कर रहे हैं तो समझ लीजिए आप प्रकृति से लड़ रहे हैं। जो हमारे भाई लोग खेती कर रहे हैं उनको पता होगा कि हम प्रकृति से खेती नहीं कर रहे हैं, प्रकृति से लड़ रहे हैं। खेत के पास में लगभग 10 फीट ज़मीन छोड़ दी जाती है। शुरुआत में ट्रैक्टर से जुताई होता है। देश में बेरोजगारी का आलम है यहाँ पर कि सरकार के भरोसे नहीं बैठना है। यदि आपके पास फील्ड है, मैं बार बार वीडियो में हर वीडियो में बोलता हूँ, आप जुड़िए और आपको हर जानकारी मिलेगी। पौधा कहाँ से लगेगा, पौधा कितने खेत में, किस खेत में लगेगा, पौधे का उत्पादन कितना आएगा, एक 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 बीघे में कितना पौधा लगता है, सारी जानकारी वीडियो के माध्यम से खेत को दिखा दिखा कर आपको बताया जाएगा। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश kela kheti sultanpur डिस्ट्रिक्ट ग्राम सिकरा में किया गया है। एक छोटा सा किसान है कर। जय हिंद दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। जय हिंद दोस्तों।